नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU Pathshala, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अभी सुबह सुबह बहुत सारे बच्चों के मैसेजेज मिले, क्योंकि अभी बच्चे बहुत ज़्यादा परेशान हैं कि सर हमारा प्रेफरेंस लॉक नहीं शो कर रहा है। कुछ बच्चों का ब्लैंक शो कर रहा है, कुछ बच्चों ने स्क्रीनशॉट शेयर किया था उस पर अभी भी उनके डॉक्यूमेंट्स ब्लैंक शो कर रहे हैं। तो आ, मुझे लगा कि एक बार आप लोग को अच्छे समझा देना चाहिए, कम से कम आप परेशान ना हो, पैनिक ना हो। वैसे ऑलरेडी मैंने इस टॉपिक को कवर किया था थ्री डेज पहले, अगर उस वीडियो को लास्ट तक देखे होते तो मुझे लग रहा है कि ये प्रॉब्लम डाउट जो है आपका वो क्लियर हो गया होता, क्योंकि मैंने अच्छे से मेंशन किया था this is not your problem, administration का काम है, अब उनको करने दो। लेकिन ठीक है, अभी मुझे लग रहा है आपको थोड़ा एडमिशन प्रोसेस के बारे में समझाना चाहिए, जिससे कि आपको इन तमाम क्वेश्चन का आंसर कि प्रेफरेंस लॉक कब होता है, किनका होता है, कैसे होता है, किसका नहीं होता है, जब आप इन क्वेश्चन का आंसर जान जाओगे तो आप परेशान नहीं होगे। तो इसको जानने से पहले हम लोग 2022 CUET के अंतर्गत BHU की जो काउंसलिंग होने जा रही है उसको थोड़ा समझ लेते हैं। सो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, इस वीडियो को शेयर जरूर करना, क्योंकि बार बार जब टॉपिक मिस हो जाता है उनका तो फिर वो पूछने लगते हैं और उनकी वजह से फिर थोड़ा प्रॉब्लम हो जाता है। So please request to all my dear friend, dear subscriber, share this video और बेल आइकन तो प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि अभी राउंड के कट ऑफ्स आने हैं तो वहां पे आपको बहुत सारे डाउट्स जो हैं वो क्लियर करने पड़ेंगे वीडियोज के माध्यम से आपके लिए। ठीक है, तो अब देखो जो आपका न्यू एडमिशन प्रोसेस है इस बार का, उसमें ये है कि आपकी काउंसलिंग होने के बाद कोर्स अलोकेशन आना है, जिसके लिए हर बार 24 घंटे का समय का प्रावधान था, लेकिन इस बार 48 घंटे का सुनने में आ रहा है। जैसा होगा मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। अब बात आता है कि किनका प्रेफरेंस लॉक शो करता है, किनका नहीं शो करता और कब करेगा। हर साल क्या होता था कि काउंसलिंग के लिए सीट से थ्री टाइम्स या four times course wise depend करता है बुलाया जाता था। जैसे मान लो किसी कोर्स में सौ की सीट है तो तीन सौ लोग को वो लोग बुलाएंगे काउंसलिंग के लिए। लेकिन इस बार तो ऐसा हुआ नहीं, इस बार तो भाई सबको बोल दिया ठीक है जिसको रजिस्ट्रेशन करना है कर दो, फिर हम लोग देखेंगे। तो अब हो सकता है कि किसी किसी कोर्स में दस से पंद्रह हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार ऐसे इनरोलमेंट जाएगा। जब इतनी ज्यादा संख्या में इनरोलमेंट जाएगा, अच्छा इनरोलमेंट पे याद आया कि मुझे आपको बताना भी है ना किस किस कोर्स में कितने फॉर्म पड़े हुए हैं इस बार रजिस्ट्रेशन, तो मैं आपको दोपहर तक या इवनिंग तक दे दूंगा, ठीक है। सो सब्सक्राइब कर लेना चैनल को प्लीज। हाँ, तो मैं आपको बता रहा था कि इस बार तो पूरी छूट थी, हर कोई उसमें रजिस्ट्रेशन कर सकता था। तो आपको क्या लग रहा है कि पूरे बच्चों के ओपन करके वो लोग चलेंगे, चेक करेंगे कि हाँ इसका डॉक्यूमेंट्स ये है, इसने इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स से डाला हुआ है, CUET का मार्क्स इतना है, तो प्रेफरेंस में इसने क्या फिलअप किया है। ऐसा नहीं होगा।
वो क्या करेंगे, सीधे सीधे आपके मार्क्स को वरीयता देंगे, यानी उसको प्रियोरिटी देंगे, और आपके सीयूईटी जो मार्क्स है, जो अपडेट वाला मार्क्स है, ध्यान देना, पैनिक मत होना, और उस मार्क्स को वो लोग बढ़ते से घटते क्रम में लगा देंगे। और उसमें जिन बच्चों का भी नाम आएगा सीट के अकॉर्डिंग उन टॉप हंड्रेड बच्चों में, जैसे कि मैंने बताया कि सौ सीट है तो सौ बच्चों का, तो मान लो सौ नहीं दो सौ बच्चों को एक बार में ले लेंगे, और उन दो सौ बच्चों का वो लोग क्या करेंगे, प्रेफरेंस, डॉक्यूमेंट, इन तमाम चीजों को वेरीफाई करेंगे और उनको वो कोर्स एलोकेशन भेजेंगे। यहाँ पे ये मैं आपको पहला स्टेप बता रहा हूँ, आपके अलग अलग स्टेप्स भी हो सकते हैं। पहला तो ये हो गया, कुछ कोर्स में जिसमें कम हुआ होगा रजिस्ट्रेशन, उनका हो सकता है पूरा लॉक शो करे, उनका पूरा प्रेफरेंस भी लॉक्ड हो जाए, उनका पूरा डिटेलिंग अच्छे से वो लोग कर ले, क्योंकि उनमें कम कोर्स से फॉर्म आया हुआ है। लेकिन जिसमें ज्यादा आया हुआ है उसमें हो सकता है कि वो लोग सीधे आपकी प्रायोरिटी कहाँ दे कि हाँ ये बच्चा सेलेक्ट होने वाला है तो चलो इसका लॉक कर देते हैं। सो प्लीज आप लोग से रिक्वेस्ट है कि अब वो आ, मतलब कहीं ना कहीं आपके लिए समस्या का समस्या का क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। ये नहीं है कि अब आपका आ, जो है कि एक मिनट ना, वो अलार्म बजने लगा था सुबह सुबह टाइम है। हाँ, तो मैं बोल रहा था कि पहला कंडीशन तो मैंने आपको बता दिया। दूसरा कंडीशन ये हो सकता है कि चलो ठीक है, अच्छा कम फॉर्म कम रजिस्ट्रेशन से इस कोर्स में, तो उसका चलो ये लोग चेक कर लेंगे मैनुअली, क्योंकि चेक करना ही है। एक्चुअली ये ऑटोमेटिक नहीं होता, ये आपका जैसे आपने अपलोड किया है तो यहाँ पे आदमी उसको बैठ के ओपन करके मिलाता है कि हाँ इसने ये वाला बारहवीं का अपलोड किया है, दसवीं का अपलोड किया है, कहीं फेल तो नहीं है। ये तमाम चीजें यहाँ चेक होती हैं। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जिसमें ज्यादा होगा हो सकता है उन बच्चों का ना ही लॉक शो करे, तो वो उनकी समस्या नहीं है। So request to all my subscriber, आप लोग अब परेशान मत होना, पैनिक मत होना, ये मत सोचना कि नहीं मेरा लॉक नहीं हुआ है तो मेरा सिलेक्शन नहीं होगा। वो अगर उन्हें लगेगा कि नहीं आपका करना है लॉक, आपका सेलेक्ट आपका हुआ है सिलेक्शन, तो आपका पक्का शो करेगा। और ये भी हो सकता है कि सबका शो करे, और ये भी हो सकता है कुछ लोग का ना भी शो करे। तो फाइनली आपने काउंसलिंग कर दिया है, धीरे धीरे देखना सबका लॉक हो भी जाएगा, क्योंकि धीरे धीरे वो लोग को टाइम मिलेगा तो वो लोग उसे लॉक कर भी देंगे। तो मैंने आपको कई सारे पॉइंट्स बताए हैं, किसी भी पॉइंट्स में अगर आप आते हो तो फाइनली अब आप पैनिक मत होना। इट मैं आपको फाइनल एक बात कंफर्म कर रहा हूं कि वो आपकी समस्या अब नहीं है। आपने जैसे होता है ना, बैंक से आपने ट्रांजेक्शन करा और आपका पेमेंट नहीं आया, पेमेंट आपका रुक गया एटीएम मशीन में, तो वो पेमेंट आपका रिटर्न हो जाता है या फिर मंथ के एंड तक आपको मिल जाता है। तो आप ये समझना कि आपने काउंसलिंग कर ली है तो अब ये आपकी समस्या नहीं है, हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आप कंसिडर किए जाओगे। अगर आप एलिजिबल है तो कंसिडर करोगे और आप अच्छे मार्क्स हैं तो आपका सिलेक्शन भी होगा, ठीक है। बाकी अपडेट्स के लिए चैनल पे बने रहिएगा, मैं आपको कमिंग डेज में, कमिंग आवर्स में अपडेट करता रहूंगा। जो भी डिटेलिंग होगा उसके लिए आप चैनल पे बने रहोगे तो कुछ सबको पता चल जाएगा आपको, ठीक है। सो प्लीज मुस्कुराते रहिएगा। अब आप लोग प्रेफरेंस लॉक को लेके परेशान मत होइएगा, ठीक है।
ओके, अगर इससे रिलेटेड कोई अपडेट होगा तो मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा। It's okay, all right, okay, bye bye, very good night, very good morning.